APJ Abdul Kalam का जीवन एक प्रेरणादायक कहानी है, जो संघर्ष, कठिन परिश्रम और अटूट संकल्प की मिसाल है। उनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु के रामेश्वरम में एक मध्यम वर्गीय मुस्लिम परिवार में हुआ था। उनके पिता नाव चलाते थे और मां गृहिणी थीं। कठिनाइयों से भरे प्रारंभिक जीवन के बावजूद कलाम ने शिक्षा में रुचि दिखाई। वे अखबार बेचकर और ट्यूशन देकर अपनी पढ़ाई के खर्च को पूरा करते थे।
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल से की और बाद में श्वार्ट्ज हाई स्कूल,
मैट्रिक की परीक्षा
Ignition.
रामनाथपुरम से मैट्रिक।
उत्तीर्ण। कलाम ने भौतिकी में स्नातक की degree Saint Joseph college, Tiruchirappalli से प्राप्त की और बाद में Aerospace engineering में degree Madras institute of technology से ली।
Liftoff of Ares 1X, testing concepts for the future of new rocket design.
कलाम भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन में शामिल हुए और वहां उन्होंने देश के पहले स्वदेशी सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल SLV-3 को विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिससे 1980 में रोहिणी सैटेलाइट को सफलतापूर्वक पृथ्वी की कक्षा में प्रक्षेपित किया गया। इसके बाद वे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन में शामिल हुए और वहां उन्होंने कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं पर काम किया, जिनमें पृथ्वी और अग्नि मिसाइलों का विकास शामिल है।
डीआरडीओ।
उनकी कड़ी मेहनत और दूरदर्शिता के कारण उन्हें मिसाइल मैन के नाम से जाना जाने लगा। कलाम ने 2002 से 2007 तक भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में सेवा की। अपने राष्ट्रपति कार्यकाल के दौरान वे लोगों के बीच बहुत लोकप्रिय थे और खासकर युवाओं के बीच प्रेरणा का स्रोत बने। उपलब्धियों की गाथा आज भी लाखों लोगों को प्रेरित करती है और उनके योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता।
सत्ताईस जुलाई दो।